बड़ों को प्रणाम, बच्चों को प्यार, आप सबको नमस्कार। जय हिंद साथियों, मैं आर के नायक आप सभी का Indian Polity के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज साथियों हम भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। अगर साथियों आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो अगर आपके सिलेबस में भारतीय संविधान है तो साथियों आज का ये जो टॉपिक हमारा रहने वाला है आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। इससे पहले साथियों आशा करता हूं अब तक के जितने भी वीडियो आपने देखे होंगे पीडीएफ आप डाउनलोड कर लिया होगा और रिवीजन आप बराबर कर रहे होंगे, क्योंकि साथियों भारतीय संविधान से संबंधित ये जो हमारी श्रृंखला है इसमें आपको भारतीय संविधान से संबंधित संपूर्ण जानकारी दी गई है और पीडीएफ भी आप रिवीजन के लिए डाउनलोड जरूर कर लीजिए। अब साथियों आपको आज के ये वीडियो में क्या महत्वपूर्ण जानकारी मिलने वाली, सबसे पहले साथियों अगर आपको किसी भी एग्जाम की तैयारी अच्छे से करनी है तो ये जो पुस्तक आप देख पा रहे हो इसमें पुस्तक प्लस ऊपर जो नोट्स है इनमें से अगर किसी का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारी प्लेलिस्ट जिसमें बुक रिव्यू किया गया है उससे संबंधित जानकारी लेकर के आप अपने एग्जाम की दृष्टि से जो महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है उसमें से किसी भी पुस्तक की जो आपको लगे कि हाँ ये हमारे लिए फ़ायदेमंद साबित होगी, जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग आप देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। तो उसका पीडीएफ के लिए आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो इस वीडियो में, और बाकी हमारे Telegram Channel और WhatsApp Group को ज्वाइन करें। आज साथियों हम जानकारी लेने वाले हैं वो भारतीय संविधान से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण श्रृंखला हमने प्रारंभ की है, उसी का अगला अध्याय है ये आपका भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस। चलिए साथियों उन्नीस सौ सैंतालीस से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी ले लेते हैं। तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को माउंटबेटन योजना के अनुसार ब्रिटिश संसद ने क्या किया साथियों, यहाँ पर भारतीय विधेयक का प्रारूप तैयार किया। अब ये जो प्रारूप है ये तैयार हो गया और माउंटबेटन योजना से संबंधित भी अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे तो आपका क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे इस विधेयक को ब्रिटिश संसद द्वारा बहुमत से पारित करके भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस का नाम स्थापित किया गया या फिर दिया गया। उसके बाद में 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को इस अधिनियम को सम्राट द्वारा स्वीकृति प्रदान की गई और इस प्रस्ताव के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु जो एग्जाम की दृष्टि से हमारे लिए महत्वपूर्ण है उनको हम जरूर देखेंगे यहाँ पर। सबसे पहले साथियों आप सभी से अगर एग्जाम में क्वेश्चन माउंटबेटन योजना से संबंधित पूछे तो ये तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस की डेट आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित हो सकती है। बाकी साथियों आपको इतिहास और ज्योग्राफी के नोट्स, इकोनॉमी के या साइंस के किसी भी सब्जेक्ट का नोट्स चाहिए तो आपको फ्री में मिल जाएगा, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बस आप पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए और वीडियो पसंद आता तो एक समय निकाल के कमेंट वगैरह कर दीजिए। अब साथियों इसमें जो उपबंध किया गया था, क्या था वो कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को दो स्वतंत्र डोमिनियन स्थापित किए गए या फिर किए जाएंगे। उसमें कौन कौन थे साथियों? एक तो अपना प्यारा इंडिया था, भारत, और दूसरा है साथियों ये पाकिस्तान। और उस समय साथियों ईस्ट पाकिस्तान जो वर्तमान समय का बांग्लादेश है वो आप यहाँ पर देख पा रहे हो, और ये है आपका वेस्ट पाकिस्तान जो कि वर्तमान समय का पाकिस्तान है। अब साथियों आप कमेंट करके आप ये बताइए, क्योंकि मैंने ज्योग्राफी के अंतर्गत बहुत ही महत्वपूर्ण ये जानकारी भी आपको दी है कि भारत की जो पाकिस्तान के साथ है सीमा कितने किलोमीटर लगती है, नंबर एक कमेंट कीजिए। और सबसे ज़्यादा लंबी सीमा भारत की किस देश के साथ लगती है, कमेंट करके बताइए। बाकी ज्योग्राफी के नोट्स अगर आपको मिल गए होंगे तो आपने रिवीजन किया होगा, आपको पता होना चाहिए। बंगाल तथा पंजाब के दो दो प्रांत बनाए जाने का प्रस्ताव किया गया और उसके बाद में पाकिस्तान को मिलने वाले क्षेत्रों के अलावा जो बचे हुए प्रांत ब्रिटिश भारत में शामिल माने जाएंगे। ये साथियों उस समय का इसका प्रावधान था। पूर्वी बंगाल, सिंध, पश्चिम पंजाब और असम का जो सिलहट जिला है पाकिस्तान में शामिल होना था। भारत में क्राउन की सरकार का उत्तरदायित्व तथा भारतीय रियासतें जितनी भी थी उन रियासतों पर क्राउन का प्रभाव 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को समाप्त हो जाएगा, जो ब्रिटेन की महारानी थी या फिर ब्रिटेन सरकार का। उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे कि पाकिस्तान तथा भारत के जो विधान मंडल है उन विधान मंडलों को कुछ विषयों पर कानून निर्मित करने का पूर्ण अधिकार होगा और इसमें ब्रिटिश संसद कोई हस्तक्षेप नहीं करेगी, यानी ब्रिटिश संसद है वो किसी भी प्रकार की टांग नहीं अड़ाएगी। और जो पाकिस्तान तथा भारत के विधान मंडल है उन्हीं विधान मंडलों को कुछ महत्वपूर्ण कानून बनाने के लिए, निर्माण करने के लिए क्या दे दिया गया साथियों, अधिकार दे दिया गया है। उसके बाद में क्या किया गया कि अधिकार भी दे दिया और हम किसी भी प्रकार का आपके कार्य में व्यवधान नहीं डालेंगे। तो साथियों ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1935, इसके बारे में इससे पहले हमने बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपको दी है। और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि भारत का लघु संविधान या फिर मिनी Constitution किसे कहते हैं।
भारत का जो सरकार, भारत सरकार अधिनियम 1935 का जो है साथियों, तब तक इन दोनों डोमिनियन राज्यों को शासन चलाने में सहयोग देगा। कौन सा? भारत सरकार अधिनियम 1935, जिसकी भूमिका भारतीय संविधान में बहुत महत्वपूर्ण रही है। जब तक संविधान नहीं बन जाता तब तक यही भारत सरकार अधिनियम 1935 दोनों राज्यों को अपनी शासन चलाने के लिए, अपने कानून व्यवस्था को बनाए रखने के लिए, अपना न्याय व्यवस्था सब कुछ सुनिश्चित करने के लिए ये मदद करेगा इन राज्यों को चलाने के लिए। उसके बाद में साथियों, जब तक कि दोनों राज्य नए संविधान को अपना नहीं लेते, यानी नया संविधान बना करके उसको अपनाते नहीं है, या फिर अलग-अलग इनको अगर लगता है कि हम भाई अपना अलग संविधान, पाकिस्तान अलग संविधान होगा उसका और भारत का अलग होगा, तो तब तक उनको क्या करना होगा, इसी से काम चलाना पड़ेगा। उसके बाद में साथियों यहाँ पर लिखा है कि फिर भी अगर लगता है कि अधिनियम में परिवर्तन करना बहुत जरूरी है तो किया जा सकता है, लेकिन इसके लिए गवर्नर जनरल की अनुमति आवश्यक होगी। तो साथियों उन्होंने क्या किया कि आप अपना जो कानून है जब तक चलाना है संविधान बनने तक, तो वो आप भारत सरकार अधिनियम 1935 के अनुसार चलाएंगे। लेकिन ये जरूरी नहीं है कि 1935 के आधार पर ही आप सब कुछ करें, आप उसमें थोड़ा बहुत परिवर्तन कर सकते हो, लेकिन परिवर्तन करने के लिए गवर्नर जनरल की अनुमति जरूरी है। जब तक गवर्नर जनरल की अनुमति नहीं होगी आप इस दायरे से बाहर जाकर कुछ नहीं कर सकते। ये उसकी एक बहुत ही महत्वपूर्ण शर्त या फिर उनका क्या था, ये उनका सुझाव था कि भाई आप संविधान जब तक बनाते हो तब तक भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत ही अपना शासन व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाइए। प्रत्येक डोमिनियन के लिए अलग-अलग गवर्नर जनरल होगा और उसे क्या करना होगा, ब्रिटिश क्राउन द्वारा उसकी नियुक्ति की जाएगी या फिर उसको नियुक्त किया जाएगा। उन समस्त अनुबंधों और उनकी जो संधियां थी उन संधियों को समाप्त कर दिया जाएगा जो भारत के सम्राट या फिर सम्राज्ञी की सरकार तथा भारतीय राजाओं के मध्य हुए थे। यानी राजाओं के मध्य सम्राट या फिर जो उस समय जितने भी ये महाराजा वगैरह जो थे, तोपें जितनी भी बड़ी बड़ी थी, उन सब के बीच में क्या है, समझौते हो रखे थे। लेकिन अब क्या होगा, उन समझौतों को आपको मानना बाध्य नहीं होगा, क्योंकि अब धीरे धीरे क्या है, वो स्थिति नहीं रही।
तो उसके बाद साथियों शाही उपाधि से भारत का सम्राट शब्द समाप्त हो जाएगा। ये इस प्रकार का प्रावधान किया गया। जैसे ही आगे बढ़ेंगे तो आपको फंडामेंटल राइट के तहत हम पढ़ाएंगे, तो उस समय मूल अधिकारों में बताएंगे कि ये उपाधियों का अंत भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में है, कौन कौन सी उपाधियां हटाई गई है और कौन कौन सी उपाधियां आपको बनी रहेगी, जो कि आपने क्या है या तो मेहनत से की है यानी पढ़ लिख करके हासिल की है, या फिर आप सेना में हो तो आप इन उपाधियों को रख सकते हो। तो इस प्रकार की जानकारी आपको आगे मिलेगी, जरूर बने रहिए हमारे साथ में साथियों। तो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस को क्रियान्वयन करने के लिए गवर्नर जनरल को अस्थायी आदेश जारी करने का अधिकार प्रदान किया गया। उसके बाद में साथियों यहाँ पर है, इसमें सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की सेवाओं तथा ब्रिटिश स्थल सेना, भारतीय सशस्त्र बल और नौसेना एवं वायुसेना पर गवर्नर जनरल की सरकार का अधिकार क्षेत्र जारी रहने की शर्तें रखी गई। इसी प्रकार भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के द्वारा 14 अगस्त और 15 अगस्त को क्या हो जाता है साथियों, भारत और पाकिस्तान का अलग अलग क्या हो जाता है, निर्माण हो जाता है। यानी ये पाकिस्तान बन गया और ये बन गया साथियों भारत, यानी ये नाम के दो डोमिनियनों का गठन कर दिया गया। स्वतंत्र भारत का पहला मंत्रिमंडल सदस्य, तो यहाँ पर साथियों सदस्य है और आधारित विभाग, धारित विभाग जो भी इनको मतलब दिए गए थे उन विभागों पर कुछ महत्वपूर्ण जानकारी ले लेते हैं, जो कि इस वीडियो के हिसाब से अगर देखा जाए तो इनमें से कुछ क्वेश्चन हो जो बन सकते हैं या फिर आपसे पूछा जा सकता है, या फिर आपसे क्या है अगला उम्मीद कर सकता है कि संविधान के बारे में ये भी आपको जानकारी होगी। तो सबसे पहले साथियों पंडित जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री राष्ट्रमंडल और विदेश मामले और वैज्ञानिक शोध से संबंधित जो विभाग था पूरा इन्हीं के पास था। सरदार वल्लभ भाई पटेल के पास में साथियों गृह मंत्रालय था, सूचना एवं प्रसारण मंत्री और राज्यों के जो मामले थे वो ये देखते थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद खाद्य एवं कृषि मंत्री थे साथियों उस समय। मौलाना अब्दुल कलाम आजाद जो शिक्षा मंत्री थे, जॉन मथाई रेलवे एवं परिवहन मंत्री, आर के षणमुख शेट्टी साथियों वित्त मंत्री थे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विधि मंत्री थे, जगजीवन राम श्रम मंत्री, सरदार बलदेव सिंह रक्षा मंत्री थे साथियों, राजकुमारी अमृता कौर स्वास्थ्य मंत्री थी और उसके बाद में साथियों सी एच बाबा वाणिज्य मंत्री थे, रफी अहमद किदवई ये साथियों संचार मंत्री थे, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी साथियों उद्योग एवं आपूर्ति मंत्री थे और वी एन गाडगिल ये साथियों आपके कार्य एवं खान और ऊर्जा मंत्री थे। तो ये साथियों इनका मंत्रिमंडल था।
आशा करता हूँ साथियों ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी है साथियों, अपने दूसरे भाई बहनों तक इस वीडियो को शेयर करें, कमेंट करें और वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर करें। पीडीएफ डाउनलोड करके रिवीजन करते रहिए और मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में एक नई उम्मीद और एक नए जोश के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।